Hello friends, Trade Learners channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ nifty और bank nifty के लिए दोस्तों 24 नवंबर के लिए दोस्तों 24 नवंबर के लिए इम्पोर्टेंट दोस्तों जो आप nifty और bank nifty के ऑप्शन से रिलेटेड option selling के ट्रेड्स ले सकते हो, जिसमें दोस्तों हाई प्रोबेबिलिटी में आपके रिटर्न बनने की चांसेस हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें और दोस्तों हमारे telegram channel Trade Learner से कनेक्ट ज़रूर होइए, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे मार्केट से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट लर्निंग्स होती है दोस्तों वो मार्केट आवर्स में आपको प्रोवाइड की जाती है। तो आप दोस्तों Trade Learners टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको जाके ज़रूर ज्वाइन करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है। अभी देखिए nifty फिफ्टी का क्या हाल चल रहा है, हम वो देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों nifty फिफ्टी अगर देखें आज पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ा है। मैंने कल बताया था आपको कि दोस्तों ये जो है अपने आरएसआई के लेवल के पास में पहुंच रहा है। तो ये एक ऐसा जोन होता है दोस्तों जहाँ पे बाइंग आने की बहुत हाई प्रोबेबिलिटी होती है, ठीक है। तो मार्केट जो है ये हाई तो दिखाया है, लेकिन दोस्तों मैंने ये भी कहा था कि यूएस का मार्केट जो है उसके ऊपर ध्यान रखें। तो यूएस का मार्केट जो है दोस्तों वो साइडवेज था। अगर आप देखोगे डाउ जोन्स का तो वो जो है उसकी क्लोजिंग में जो है कोई गिरावट करेक्शन देखने को नहीं मिल रही थी। इसके अलावा जो है दोस्तों अगर आप एस एंड पी 500 को भी देखोगे तो दोस्तों ये इसका जो फ्यूचर्स होता है उसको साथ में देखना होता है, यू एस थर्टी और U S, U S five hundred नाम से जो है दोस्तों अलग से फ्यूचर्स चलते रहते हैं इनके। तो वो फ्यूचर्स जो है अगर ग्रीन में है तो दोस्तों पॉजिटिव ट्रेंड हो सकता होता है, ठीक है। तो मार्केट जो है दोस्तों आज जो है एक तो इसने जो है अपने हंड्रेड डे का जो मूविंग एवरेज था इससे बाउंस लिया है दोस्तों, और एक डे एंड पे जो है एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है, ठीक है। तो अब क्या हो सकता है कल के दिन, तो दोस्तों मैं कल के लिए तो नहीं, लेकिन दोस्तों मैं ये कहूँगा कि अगले अगर हम एक्सपायरी डे की बात करें जो कि गुरुवार को आने वाला है, और ऑप्शन सेलर्स के लिए एक्सपायरी एक इम्पॉर्टेंट डे होता है, तो दोस्तों मेरा ये मानना है और मैं जो अपना व्यू है वो बता रहा हूँ, ये एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से है दोस्तों, आप इसको जो है अपनी लर्निंग के लिए लें, ठीक है। तो दोस्तों मार्केट जो है दोस्तों देख करके ये लग रहा है सत्रह हज़ार आठ सौ से लेकर के दोस्तों अठारह हज़ार से नीचे ही रहेगा दोस्तों। अगर आप सत्रह हज़ार आठ सौ के स्ट्राइक प्राइस पर, ठीक है, उछाल के ऊपर सेलिंग करते हैं, ठीक है, उछाल के ऊपर, उछाल होना बहुत ज़रूरी है मार्केट में। मैंने पहले भी बताया था कि ट्रेंड जब इस तरीके से चल रहा हो तो आपको इस तरीके से जो गिरावट आती है, जो उछाल होता है, उस पर एंट्री लेनी होती है, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, सत्रह हज़ार आठ सौ की स्ट्राइक प्राइस का जो है कॉल है उसको सेल कर सकते हैं।
वो भी तभी जब Indian stock market में तेज़ी नहीं हो, मतलब वीकनेस के सिग्नल्स आए और यूएस मार्केट में भी वीकनेस के सिग्नल्स आए, ठीक है। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो, तो सत्रह हज़ार आठ सौ की कॉल राइटिंग कर सकते हो और हेज कर सकते हो सत्रह हज़ार नौ सौ की स्ट्राइक प्राइस की कॉल को बाई करके, ठीक है। इसके अलावा अगर हम देखें तो दोस्तों अगर आप थोड़ा कम रिस्क लेना चाहते हो और आप चाहते हो कि जो एक्सपायरी डे पे आपके सारे प्रीमियम पॉइंट्स आपके पास हो जाए, तो आप जो है दोस्तों उसके लिए ये कर सकते हो कि अठारह हज़ार की स्ट्राइक प्राइस के कॉल को सेल करके हेज कर सकते हो अठारह हज़ार एक सौ की स्ट्राइक प्राइस के कॉल को बाई करके। ये दोस्तों मैं कब से ट्रेड दे रहा हूँ दोस्तों, अगर आप पिछले वीक से मुझे सुन रहे हो तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको किस तरह से ट्रेड लेना होता है। लेकिन दोस्तों ये सब कब डिपेंड करता है, ये सब तभी है जब यूएस के stock market में भी गिरावट आती है। ये ध्यान रखना, अगर वहाँ भी वीकनेस बनी हुई है तो इंडिया के stock market में भी वीकनेस बनी रहेगी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों मार्केट ये भी हो सकता है सत्रह हज़ार पाँच सौ की रेंज के नीचे ही जो है क्लोज रह जाए, ठीक है। आज सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर ओपनिंग जरूर दी है, कल हो सकता है थोड़ी करेक्ट हो जाए या फिर दोस्तों साइडवेज रह सकता है इसी जोन में थोड़े दिन तक, मतलब कम से कम इस एक्सपायरी डे तक का हमारे पास टाइम है और हमको जो है प्रीमियम पॉइंट्स को अचीव करना है। तो सत्रह हज़ार आठ सौ से अठारह हज़ार की स्ट्राइक प्राइस पे अगर आप कॉल राइटिंग करते हैं, ये वक्त नहीं है दोस्तों पुट राइटिंग करने का, आप जो है कॉल राइटिंग ही करें, क्योंकि दोस्तों कह नहीं सकते कि मार्केट जो है कल को और गिर गया तो, ठीक है, तो इसलिए कह नहीं सकते होते हैं, इसलिए जो है आप इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि दोस्तों ये सब चीज़ें डिपेंड करती है कि यूएस stock market की क्या सिचुएशन चल रही है। अब मैं bank nifty के लिए भी इंपॉर्टेंट व्यू बता देता हूँ मेरा, ठीक है। मैंने पहले ही बताया था दोस्तों थर्टी नाइन थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस पे आपने अगर सेल किए होते कॉल्स को तो अब तक में ही आपके अच्छे खासे रिटर्न्स होते हैं, ठीक है। थर्टी नाइन थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस पे उछाल के साथ में सेल करें और उसके अलावा दोस्तों थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड के साथ में या टू हंड्रेड के साथ में हेज करें, वन हंड्रेड, टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड जो भी आपके रिस्क हो तो उसके हिसाब से कॉल को बाई करके हेज करें, ठीक है। और सेल क्या करना है, थर्टी नाइन थाउजेंड का कॉल जो है आपको सेल करना है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इसमें क्या है, bank nifty में दिक्कत है। bank nifty जो है दोस्तों, अगर आप इसका मूविंग एवरेज, अगर आप इसका आरएसआई इंडिकेटर देखोगे तो इसने नीचे से जो है एक बाइंग आ रही है, ठीक है। एक तो बाइंग आई है यहाँ पे, एक यहाँ पे भी जो है आरएसआई इंडिकेटर में तीस के लेवल के पास में पहुँच गया है, थर्टी आरएसआई लेवल पे पहुँच गया है, जो कि दोस्तों एक बाइंग पॉइंट होता है किसी भी स्टॉक को, अच्छे स्टॉक्स को बाई करने का। तो दोस्तों मैंने आपको ये भी कहा था कि देखिए, अब देखिए यहाँ पे देखने वाली बात क्या है, आप एच डी एफ सी अगर बैंक को देखोगे ना आप, तो आपको देखेगा कि उसमें नीचे से बाइंग शुरू हो गई है। नीचे से बाइंग का मतलब क्या है, नीचे से बाइंग का मतलब है ये जो ग्रीन कलर की आपको यहाँ पे लाइन दिख रही है दोस्तों, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ, ये ग्रीन कलर की लाइन है जो कि 200 डे का मूविंग एवरेज है। यहाँ पे आकर के H D F C bank का चार्ट जो है ये सपोर्ट ले रहा है और 200 का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट में से एक माना जाता है। अगर दोस्तों ये सपोर्ट भी टूटे तो दोस्तों ध्यान रखना फिर बड़ी सेल ऑफ आ सकती है। ये तो तभी टूटते हैं जनरली दोस्तों जब मार्केट में बड़ी करेक्शन की संभावनाएं होती है, ठीक है। अब दोस्तों करेक्शन वैसे ऑलरेडी काफ़ी हो चुकी है, लेकिन ये भी हैवी वेट स्टॉक है और हाई क्वालिटी का स्टॉक है। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ से ये तो बाउंस मारेंगे। अगर ये बाउंस मारेंगे तो ऑब्वियस सी बात है bank nifty का जो सबसे ज़्यादा वेटेज है वो H D F C bank से आता है। तो H D F C bank में तेज़ी आई तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों चांसेस है bank nifty यहीं पे ही रहेगा या फिर दोस्तों जहाँ पे अभी चल रहा है या फिर थोड़ा बहुत उछाल आएगा। लेकिन दोस्तों इस एक्सपायरी तक थर्टी नाइन थाउजेंड तक पहुँचेगा नहीं bank nifty, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। और दोस्तों आराम से जो है आपको जितने भी प्रीमियम पॉइंट्स है थर्टी नाइन थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस के वो आराम से मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको ज़्यादा रिस्क लेने की क्षमता है आपकी, तो मैं अगर देखूँ तो दोस्तों आ, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे पंद्रह मिनट का चार्ट अपन ओपन करते हैं और बताता हूँ। अगर आप ज़्यादा रिस्क लेने में सक्षम हो तभी आप ये ट्रेड लेना, नहीं तो मत लेना ये ट्रेड, ठीक है। तो जब उछाल आए ना मार्केट में कल के दिन, और मान लो अगर मान लो मार्केट ऊपर चल जाता है और थर्टी एट थाउजेंड के लेवल तक आ जाता है, तो एक काम करना, थर्टी एट थाउजेंड के स्ट्राइक प्राइस के कॉल्स को सेल कर देना, ठीक है। सिर्फ नेक्स्ट एक्सपायरी मतलब जो गुरुवार के दिन तक है, आपके सारे पैसे बनेंगे। कैसे? थर्टी एट थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस के अगर हम कॉल्स को सेल कर देंगे और thirty eight thousand one hundred two hundred के स्ट्राइक प्राइस के कॉल को बाई करके हेज करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों बड़ा रिटर्न मिलेगा। रीज़न है दोस्तों इसके पीछे, ये जो है एक गिरावट का एक ट्रेंड बना हुआ है, ठीक है। ये ज़्यादा से ज़्यादा उछाल मारेगा तो अपने ये 200 डे का जो मूविंग एवरेज यहाँ से गुजर रहा है यहीं तक मारेगा, और इस जोन में अगर आपने शॉर्टिंग की तो अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। इस तरीके से मार्केट वर्क करता है दोस्तों। आप कोशिश करें कि इस एनालिसिस से काफ़ी कुछ सीख पाए होंगे, और दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे खासे पॉइंट्स बना पाएंगे, अच्छा खासा पैसा बना पाएंगे यहाँ पे, क्योंकि दोस्तों ये जो है अभी मार्केट जो है डाउन ट्रेंड में चल रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है हमको जो है डाउन ट्रेंड के ही ट्रेड्स लेने चाहिए, वही सही रहता है। लेकिन दोस्तों अगर आप स्टॉक्स के ऊपर ट्रेड लेना चाहते हैं तो हमारी जो दोस्तों breakout stocks of the day की सीरीज़ चल रही है उसको जाकर के ज़रूर देखिए, उसकी वीडियोस को रेगुलर देखें, क्योंकि उसमें मैं बहुत सारी लर्निंग्स देता हूँ जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी दोस्तों आने वाले दिनों में ट्रेड लेने में। वहाँ पे हम एक से दो परसेंट रिटर्न किस तरह से intraday trading के थ्रू बना सकते हैं इसके इसकी बात करते हैं। और यहाँ पे दोस्तों nifty और bank nifty का क्या व्यू पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं, और उसमें किस तरीके का option selling का ट्रेड लेना चाहिए जो वीकली एक्सपायरी के लिए हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सके, इस पे बात होती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों काफ़ी कुछ आपको इस वीडियो से सीखने को मिला होगा। तो अगर आपने वीडियो को देखा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे telegram channel के साथ ज़रूर जुड़ जाए, वो बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, उसी का उसी से जो है हम आगे बढ़ पाएंगे दोस्तों और ज़्यादा बेटर से कनेक्टिविटी हमारी हो पाएगी। तो दोस्तों वीडियो को अब एंड करता हूं। अगर आपने वीडियो को एंड तक देखा तो उसके लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।